नमस्कार किसान साथियों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके और हमारे YouTube channel Viju Baba infotech पर। मैं विजय धाकड़ आप सभी का स्वागत करता हूँ। आ, किसान भाइयों, pyaj ki kheti को लेकर जैसा कि हमारी जो नर्सरी 40 दिन की हो जाती है आ, उसके बाद हमें आ, pyaj ki kheti में कौन कौन सी सावधानियाँ रखना है, जैसा कि आ, आ, प्याज की जब हम खेती करते हैं तो बेसल डोज में हमें क्या क्या डालना है आ, और हम लोग क्या यहाँ पर यूज़ करते हैं, जैसा कि मैंने आपको आ, सारी जानकारी पिछले साल भी वीडियो के माध्यम से दी थी। लेकिन दोस्तों अब जो है मैं यहाँ से एक सीरीज़ चालू करने वाला हूँ। कुछ इम्प्रूव किया है हमने खेती में, प्याज की खेती में कुछ रिसर्च है जो इस डायरी में मेंटेन मैं करता हूँ और दोस्तों आप लोगों को भी करना चाहिए ये आ, मेरी तरफ से पर्सनल राय मैं आपको दे रहा हूँ कि जब हम कोई सी आ, खेती करते हैं किसी चीज़ की तो उसमें अपन क्या चीज़ डाल रहे हैं और उसका जो रिज़ल्ट आता है वो उसके सामने अपने को लिखना चाहिए कि इस साल हमने ये प्रोडक्ट डाले हैं तो अगले साल उसका जो है हम क्या इम्प्रूव उसमें कर सकते हैं। सो हम सभी जिनसों को लेकर, चाहे लहसुन हुई, चाहे प्याज हुआ, चाहे सरसों, चाहे गेहूं, सभी की डायरिया मेंटेन करके हम यहाँ पर खेती करते हैं और उससे हमको काफ़ी हेल्प मिलती है हमारे रिज़ल्ट में। सो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं pyaj ki kheti को लेके, कैसे हम सवा सौ क्विंटल प्रति बीघे के आधार पर देसी प्याज यहाँ पर प्रोडक्शन में लेते हैं। और दोस्तों जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ये एक खेत है, जैसा कि यहाँ पर प्याज के लिए हम इसको यहाँ पर प्याज लगाने वाले हैं इसमें। और पिछले साल भी दोस्तों इसी खेत में प्याज को हमने लगाया था और इस साल भी जैसा कि नर्सरी तैयार करके जैसा कि हम यहाँ पर अब रिप्लांट करेंगे यहाँ पर। तो आइए समझते हैं कि हम आ, किस प्रकार से यहाँ पर प्याज की खेती करते हैं, क्या क्या हम बेसल डोज में देते हैं, क्या क्या सावधानियाँ रखना है। और दोस्तों जो आ, किसान प्याज की खेती में नए हैं उनके लिए काफ़ी ये हेल्पफुल वीडियो रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों इसमें शुरू से लगाकर जीरो से लगा करके हम बात करेंगे। जो नए किसान हैं हमारे, जो हमारे इस वीडियोस देख के काफ़ी कुछ इंप्रूव करते हैं खेती में और सीखते हैं, उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी होने वाली है। सो वीडियो शुरू करने से पहले एक ही रिक्वेस्ट है दोस्तों, आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चैनल के नीचे बने लाल कलर के बटन को दबाकर सब्सक्राइब कीजिएगा, पास आई बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि वीडियो के नए नए नोटिफिकेशन यहाँ से समय से आपको मिल जाए। किसान भाइयों, जैसे ही पैंतालीस दिन की नर्सरी अपनी कंप्लीट हो जाती है उसके बाद जो है हम रिप्लांट करते हैं। उसके पहले कुछ सावधानियाँ यहाँ पर रखना है। जैसा कि हम सबसे पहले बात करें खेत की, तो हमें खेत पर दोस्तों जैसा कि पहले से एक जो हकाई रहती है वो कर देते हैं और सेकंड हकाई जो है चार से पाँच दिन बाद उसकी हो जाती है। उस समय जब पैंतालीस दिन की जब नर्सरी हमारी कंप्लीट रहती है उस समय खेत हमें प्रिपेयर कर लेना चाहिए और उसमें जो है खाद बीज का प्रबंधन उस समय हमें करना है जब हम रिप्लांट करते हैं नर्सरी का। तो सबसे पहले दो बार हकाई करते हैं हम लोग। उसके बाद दोस्तों एक रोटावेटर के माध्यम से उसको एक समतल कर दिया जाता है खेत को। लेकिन दोस्तों अभी हाल फिलहाल जिस खेत में यहाँ पर मैं खड़ा हूँ, बारिश ज़्यादा हो चुकी है, उसके कारण कहीं ना कहीं अब रोटावेटर करना मुश्किल यहाँ पर लग रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर डायरेक्टली रिप्लांट हम कर सकते हैं नर्सरी को। आप सुविधा के हिसाब से अगर आपके एरिया में पानी नहीं है तो आप रोटावेटर ज़रूर कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों अब हम बात करते हैं बेसल डोज की। जैसे ही हम खेत तैयार करते हैं, रोटावेटर करके आराम से पटिए निकाल दीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पर पटियों की जो लंबाई है वो आपके सुविधा के अनुसार आप रख लीजिएगा, कोई इसमें इशू नहीं है। आप जैसा भी चाहे रख सकते हैं, पचास फीट का रख सकते हैं, तीस फीट का रख सकते हैं और सत्तर फीट का भी रख सकते हैं, कोई इशू नहीं है। उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें बेसल डोज की, कि हमें अब प्याज में शुरू में जब हम आ, कर आ, जो है रिप्लांट करते हैं उस समय बेसल डोज में क्या क्या देना है। तो दोस्तों यहाँ पर नो मेंटेनेंस मैं बताऊंगा, ज़्यादा भी हमें जो है pyaj ki kheti में खर्चा नहीं करना है। जो नॉर्मली तरीके से हम लोग यहाँ पर अपनाते हैं और बहुत ही कम खर्च में एक अच्छा सा उत्पादन हम कैसे ले सकते हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। सबसे पहले दोस्तों जो बेसल डोज में आता है वो हमारा डीएपी आता है। तो हम प्रति बीघे के आधार पर यहाँ पर देखने वाले हैं कि एक बीघे में जो है एक बैग हम डीएपी का यूज़ करते हैं यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों पोटाश की मात्रा भी हम साथ में इंक्लूड कर देते हैं, तो एक बैग पोटाश डाल देते हैं एक बीघे में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एसएसपी यानी कि सिंगल सुपर फास्फेट की मात्रा भी प्याज में हमें देना बहुत ज़रूरी होता है, तो वो भी हम यहाँ पर यूज़ करते हैं। तो उसकी मात्रा दो बैग हम लेते हैं, तो एक बीघे में दो बैग वो यहाँ पर हम डाल देते हैं। उसके बाद दोस्तों हम बात करें नाइट्रोजन की, तो कुछ किसान जो है नाइट्रोजन बाद में यूज़ करते हैं और कुछ किसान पहले यहाँ पर जो है बेसल डोज में ही इसको इंक्लूड कर देते हैं। तो आ, मेरा ओपिनियन ये रहेगा कि आप पहले से ही नाइट्रोजन उसमें दे दीजिएगा ताकि आ, हमें जो है दिक्कत ना आए। और अगर आप बाद में देना चाहे, जैसा कि सेकेंड सिंचाई में भी बहुत से किसान देते हैं, कोई भी इशू नहीं है, आप दोनों ही प्रकार से दे सकते हैं। तो उसकी जो मात्रा रखनी है वो पंद्रह से बीस किलो प्रति बीघे के आधार पर हमें नाइट्रोजन रखना है, तो वो भी अपन बेसल डोज में दे सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें बेसल डोज में, तो दोस्तों पीआई कंपनी का एक बायोविटा आता है, उसको आप दानेदार फॉर्म में लाइएगा, पाँच किलो प्रति बीघे के आधार पर बेसल डोज में इंक्लूड कर दीजिएगा। तो पीआई कंपनी का बायोविटा जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर यूज़ करते हैं। उसके बाद दोस्तों हम अगर बात करें प्याज में बेसल डोज में, तो दोस्तों सल्फ़र की मात्रा बहुत ज़रूरी होती है प्याज में। प्याज की एक प्याज का जो गंध रहता है वो बरकरार रखने के लिए, स्टोरेज क्षमता को बढ़ाने के लिए सल्फ़र बहुत ज़रूरी रहता है। तो आप सल्फ़र का प्रयोग कीजिएगा। सल्फ़र जो है नब्बे परसेंट फॉर्म में भी आता है, तो वो आप यूज़ कीजिएगा, काफ़ी अच्छे रिजल्ट है। सल्फ़र बेसल डोज में ज़रूर हमें प्रयोग करना है। उसके बाद दोस्तों फंगस के लिए स्पेशली हम लोग यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि फंगस के लिए आप फंगिसाइड अलग से फिर स्प्रे में न ले, आपकी प्याज में फंगस बहुत कम आए, तो उसके लिए आप ट्राइकोडर्मा आता है पाउडर फॉर्म में, जो 6 किलो प्रति बीघे के आधार पर आप बेसल डोज में इंक्लूड कीजिएगा और दोस्तों एक अच्छा सा कॉम्बो बना लीजिएगा और उसको अच्छे से छिड़काव कीजिएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक बात निकल के आती है कि क्या हमें इसके साथ खरपतवार के लिए कुछ नियंत्रण करना है या फिर खरपतवार के लिए बाद में हम कुछ स्प्रे करेंगे। तो मेरा यहाँ पर जहाँ तक मानना है कि आप खरपतवार के लिए पहले से ही बेसल डोज में इंक्लूड कर दीजिएगा। जैसा कि एक हर्बिसाइड आता है पेंडामेथ्रिन करके, वो आप इसमें मिला लीजिएगा बेसल डोज में करीबन 350 एम एल प्रति बीघे के आधार पर। सभी का कॉम्बो बनाकर आप अच्छे से जो है स्प्रे कर दीजिएगा खेत में दोस्तों। और पहले क्यारियाँ यहाँ पर निकाल लेनी है, उसके बाद दोस्तों हल्का हल्का स्प्रे जो है मैंने सारी चीज़ें आपको बताई है वो आप कीजिएगा और उसके बाद जो है आराम से जो है प्याज यहाँ पर लगाने का काम चला दीजिएगा। अब दोस्तों प्याज की जब हम जो है रोपाई करते हैं उस समय एक बात हमें यहाँ पर ध्यान रखनी है कि अगर आप चाहते हैं कि फंगस ना लगे, जैसे जैसे हम ट्राइकोडर्मा डाल रहे हैं, लेकिन दोस्तों जो नर्सरी हम निकालेंगे उसकी जड़ों में पहले से अगर हम कुछ उपचार वगैरह कर दें तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट हमें देखने को मिलेगा। तो आ, हम लोग यहाँ पर जो है यूपीएल का एक साफ आता है उससे जो है बीज उपचार करने का काम करते हैं। तो उसको आ, एक जो है पानी में उसका घोल तैयार कर लेते हैं और दोस्तों ऐसा का ऐसा जैसा कि जो नर्सरी रहती है हमारी, जो गुच्छियाँ रहती है उसको जड़ों से अच्छा भिगो देते हैं और उसके बाद जो है रिप्लांट का काम यहाँ पर चलता है। तो इस प्रकार से आपका जो है प्याज में फंगस भी नहीं लगेगी और प्रोडक्शन में कहीं ना कहीं जो है वृद्धि हमें देखने को मिलेगी। दोस्तों ये कुछ चीज़ें थी बेसल डोज के बारे में। और दोस्तों ये देना है, उसके बाद तीन सिंचाई तक कुछ भी नहीं देना है। तीन सिंचाई यानी कि ये बेसल डोज अपने दे दिया, उसके बाद पहली सिंचाई, सेकेंड और थर्ड, थर्ड सिंचाई तक बिल्कुल भी कुछ भी नहीं देना है और वहाँ तक लगभग एक महीने के प्याज अपने हो जाएंगे, पैंतीस दिन लगभग लगभग। उसके बाद दोस्तों हमें क्या देना चाहिए आगे वो हम अगले वीडियो में बात करने वाले हैं। दोस्तों अभी जो मैंने जानकारी दी है ये सिर्फ बेसल डोज के बारे में दी है ताकि आप पहले से प्रबंधन कर ले, आप सभी खाद बीजों का यहाँ पर जो है निपटारा कर ले। उसके बाद दोस्तों हम आगे जो है हमारे जो वीडियो आएंगे उसके में हम जो है यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। सो किसान भाइयों उम्मीद करूँगा कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, हमारे किसान भाइयों से शेयर ज़रूर कीजिएगा। सो चलिए मिलते हैं हम अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।